नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक जानकारी देने वाला हूं जिसमें आप अपने मोबाइल पर आने वाली बिना मतलब की जो बहुत सारी एडवर्टाइजमेंट यानी कि विज्ञापन होते हैं उनसे किस तरह से आप छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों आपने देखा ही होगा, आप जब भी कभी कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं या आप कोई इंटरनेट पर काम करते हैं तो उस पर बहुत तरह की आपकी एडवर्टाइजमेंट आती रहती है और बार-बार वो ऐड आती हैं और आप बहुत परेशान हो जाते हैं उन एडवर्टाइजमेंट से। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप किस तरह से मामूली सी तीन सेटिंग करने के बाद इस तरह की आने वाले विज्ञापनों से आप हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वो तीन सेटिंग कौन सी है। तो सबसे पहले आपको सेटिंग करनी है अपने फेसबुक पर, ठीक है दोस्तों, क्योंकि हर कोई फेसबुक चलाता है और फेसबुक से ही आपका डाटा लेकर एडवर्टाइजमेंट वाले, विज्ञापन वाले आपको विज्ञापन भेजते रहते हैं। तो सबसे पहले आप अपने फेसबुक को ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। आप इस तरह से अपने फेसबुक को ओपन करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, आप जब फेसबुक ओपन कर लेंगे तो देखिए आप, आपको इस तरह से पेज आपका दिखता है फेसबुक का, ठीक है। तो आपको सबसे ऊपर यहाँ पर इस कॉर्नर पर आपको क्लिक करना है ऊपर। जब आप यहाँ पर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ क्लिक करने के बाद आप थोड़ा नीचे जाइए और नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर दिखेगा सेटिंग का ऑप्शन आएगा आपको एक, ठीक है। यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे सेटिंग पर आपको क्लिक करना है। जब आप सेटिंग पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो अब यहाँ पर आप थोड़ा नीचे जाइएगा। जब आप नीचे जाएंगे तो नीचे चलते चलते आपको देखिए यहाँ पर ऐड का एक ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ऐड का आपको ऑप्शन आ रहा है। तो यहीं पर हमको इसको बंद करना है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है ऐड प्रेफरेंस पर। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, यह आपके भी फेसबुक में आएगा। तो इसी तरह से आप फेसबुक में जाकर यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा ऐड पर और देखिए थोड़ा टाइम लेगा और उसके बाद यहाँ पर एक देखिए इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप फिर थोड़ा नीचे जाइएगा, ठीक है। जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐड सेटिंग का। ऐड सेटिंग का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पर आपको दो तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पर एक पहला ऑप्शन है कि ad based on data from partner. जो पार्टनर आपके फ़ोन से डाटा ले लेते हैं वो जो आपके फ़ोन में ऐड भेजते हैं, यहाँ पर देखिए पहले से ही अलाउ किया हुआ है, यानी कि वो आपको ऐड भेज सकते हैं। दूसरे नंबर पर आपको ये दिख रहा होगा कि जो पार्टनर आप जो आप लॉगिन करते हैं फेसबुक के साथ कभी-कभी दूसरे एप्लीकेशन में, तो वो भी आपके डाटा को लेता है और वो दूसरे कंपनीज़ को दे देते हैं और वो आपको यहाँ पर ऐड भेजते हैं। तो देखिए वो भी यहाँ पर अलाउड किया हुआ है। तो अब आपको ये दोनों ही यहाँ से देखिए पहले नंबर पर मैंने क्लिक किया, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे अलाउड और नॉट अलाउड. तो आपको यहाँ पर ये नॉट अलाउड पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब देखिए उसी तरह आपको दूसरे नंबर पर भी क्लिक करना है और यहाँ पर जब आप थोड़ा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा यस और नो। तो आपको यहाँ पर नो पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो देखिए अब इस तरह से दोनों हमने यस और नो कर दिए हैं। अब यहाँ से ऊपर से आप यहाँ पर क्लिक करके इसको बैक हो जाइए।
ठीक है। अब हमने यहाँ पर जो फेसबुक की जो सेटिंग थी ये हमने बंद कर दी। अब बात करते हैं दूसरी सेटिंग की, क्योंकि टोटल हमें तीन सेटिंग करनी है हर तरह के विज्ञापनों को अपने फ़ोन से दूर रखने के लिए। दूसरी सेटिंग आपको क्या करनी है, वो आपको करनी है अपने फ़ोन के अंदर। आप अपने फ़ोन में जाइए सेटिंग पर, ठीक है, आप अपने फ़ोन की सेटिंग में जाइएगा। सेटिंग में जब आप जाएंगे तो वहाँ पर आप जाइए और सेटिंग में आपको दिखेगा एक ऑप्शन गूगल, ठीक है, गूगल का आपको एक ऑप्शन दिखेगा। देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए सेटिंग में आपको ऑप्शन दिखेगा गूगल, आपको गूगल पर क्लिक करना है। जब आप गूगल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पहले नंबर पे यहाँ ऑप्शन दिख जाएगा ऐड, ठीक है, ये एड्स का जो ऑप्शन है आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर एड पर्सनलाइजेशन का एक ऑप्शन है जो कि यहाँ पर बंद किया हुआ आपको मिलेगा। ये पिछ-, पहले से ही बंद होता है। ये क्या होता है, आप देखिए सभी के फ़ोन में गूगल चलता है और गूगल हर तरह की आपकी जो एक्टिविटी फ़ोन के अंदर होती है उन सबको कैप्चर करता है और वो, अ, दूसरे लोगों से भी डाटा आपका कलेक्ट कर लेते हैं और आपको जो आपकी आईडी होती है ये आईडी वहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाती है और आपके फ़ोन में ऐड आने लग जाती है। तो आपको ये जो ऑप्शन है इस ऑप्शन को यहाँ से ऑन कर देना है, ठीक है, यहाँ से ऑन कर देना है और यहाँ पर ओके कर देना है। तो देखिए अब यहाँ पर ये ऑन हो गया है। तो अब ये हो गई हमारी दो सेटिंग। अब आपको यहाँ पर तीसरी सेटिंग करनी है और वो सेटिंग क्या करनी है दोस्तों, वो देखिए आपको अपने जो गूगल ब्राउज़र है आपको वहाँ पर क्लिक करना है, मतलब कि आपको गूगल ब्राउज़र अपना ओपन कर लेना है। इस तरह का जो गूगल ब्राउज़र हम ओपन करते हैं वो आप ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। और ओपन करने के बाद जब आप गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेंगे तो इस तरह का जब पेज आता है तो देखिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है सबसे ऊपर, जहाँ पर ये वन टू थ्री फोर जो भी आपकी गिनती लिखी होगी यहाँ पर पेज होते हैं, आपको इन पेज वाले जो नंबर होंगे इन नंबर पर क्लिक करना है, ठीक है। जो वन टू थ्री फोर ये ऊपर मेरा वन दिख रहा है आपको लिखा हुआ, तो आपको इसी नंबर पर क्लिक करना है। आपके फ़ोन में हो सकता है ज़्यादा नंबर भी लिखे हों। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह से आपको फिर यहाँ पर तीन लाइनें दिखेगी। आप ऊपर देख सकते हैं स्क्रीन पर ये तीन लाइनें आपको दिखेगी। आपको इन तीन लाइनों पर क्लिक करना है। जब आप तीन लाइनों पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आप थोड़ा नीचे जाइए और जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइट सेटिंग का, ठीक है। साइट सेटिंग का आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जब आप यहाँ साइट सेटिंग पर क्लिक कर देंगे तो देखिए आप थोड़ा नीचे जब अब यहाँ पे थोड़ा हम नीचे चलेंगे तो यहाँ पर भी हमें एक ऑप्शन मिलेगा एड्स। तो यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलेगा ऐड और यहाँ पर हमें बोला गया है कि आप ऐड को ब्लॉक करते हैं, कर सकते हैं दूसरी साइट से। अब हम इस पर क्लिक कर देंगे, आपको भी इसी तरह क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पर भी ये बंद आपको मिलेगा पहले से ही, क्योंकि यहाँ पर पहले से ही आपको बंद मिलता है ताकि दूसरी कंपनीज आपके फ़ोन में डायरेक्ट ऐड भेज सकें। तो हमें ये ऑन करना पड़ता है। तो अब इसे हम ऑन करेंगे ताकि हम दूसरी कंपनीज को अपने फ़ोन पर ऐड भेजने से ब्लॉक कर सकें। तो हम इसे ऑन कर देते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों यही एक तीन तरीके होते हैं और इन तीन तरीकों से ही कंपनी एक दूसरे से डाटा लेती रहती है और कुकीज़ जो होती हैं वो कुकीज़ में जमा होती चली जाती हैं। वो भी आपको इसी जो हमने आपको ये ऑप्शन दिखाया था इसी में ही ऐड के ऊपर आपको कुकीज़ का भी एक ऑप्शन दिखेगा। आप इस पर भी क्लिक करके जो ये अलाउड है इसको आप यहाँ से जो दिख रहा है ये ऑन, इसको आप ऑफ भी कर सकते हैं। जब आप इसे ऑफ कर देंगे तो आपके फ़ोन में ऐड तो आएंगी, लेकिन सिर्फ वो ऐड आएंगी जो सिर्फ गूगल आपको डायरेक्ट ऐड देते हैं, या कभी जो गूगल की जो कंपनीज़ की ऐड हैं सिर्फ वही ऐड आएंगी। ऐसा नहीं होगा कि गूगल की जो ऐड आ रही है वहाँ से वो भी आपके फ़ोन में से कुकीज़ दूसरी कंपनीज़ को दे रहे हैं, थर्ड पार्टीज़ उनसे आपका डाटा चुरा रही है और वो भी आपको ऐड भर रहे हैं। मतलब बहुत सारी जो ऐड आती थी ना, दिन भर आपके फ़ोन में ऐड आती है, आप कुछ भी काम करते हैं, इंटरनेट चलाते हैं और ऐड की भरमार लग जाती है, तो उस तरह की ऐड अब आपके फ़ोन में नहीं आएंगी। अगर ऐड आएंगी तो बहुत ही कम, बहुत ही लिमिटेड, बहुत ही ज़रा सी मात्रा में ही आपको ऐड आया करेंगी। आप इन तीन सेट सेटिंग को ज़रूर कीजिए। अगर आपको समझ नहीं आया, एक बार आप फिर से इस वीडियो को देख के ठीक से समझ सकते हैं। इन तीन सेटिंग को आप कर लेंगे तो आप काफ़ी हद तक अपने फ़ोन पर आने वाली बेकार की ज़्यादातर ऐड से छुट्टा छुटकारा पा लेंगे और सिर्फ नाम की आपको गिनी चुनी ऐड कभी कभार ही आया करेंगे। तो दोस्तों ये जानकारी थी बिना मतलब की ऐड से छुटकारा पाने के लिए। तो ये आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और इसे लाइक कीजिए। अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।